हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड, इस स्वेटर की वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पे दो बार लगभग दे चुकी हूँ और ये तीसरी बार मैं इस स्वेटर की वीडियो आपको दे रही हूँ। ये वीडियो मैं एक सिस्टर की कमेंट पे बना रही हूँ। एक सिस्टर ने कमेंट किया कि आप इस स्वेटर की लंबाई और बगल छोड़ने के बाद कंधे तक की लंबाई और बॉर्डर की लंबाई कितना बनाना है, ये सब इंच टेप से नाप के बताइए। मैंने पहले ये हाथ से बिलस्त के हिसाब से और उंगल के हिसाब से पूरा नाप दिया था, तो एक सिस्टर ने कमेंट किया है कि आप ये सब इंच टेप से नाप के बताइए। सब लोगों के पास इंच टेप नहीं होता है, तो इसलिए हम हाथ से बिलत से नाप के भी हमारा स्वेटर सही बन जाता है। अगर आप लोगों को इंच टेप से नाप के बताना है तो वो भी मैं नाप के बता देती हूँ। तो ये मैं बताती हूँ आपको कि मैंने इसका बॉर्डर कितना बनाया हुआ है। मैंने इसका बॉर्डर बनाया हुआ है तीन इंची। तीन इंची बॉर्डर बनाने के बाद फिर बॉर्डर से नापेंगे कि बगल तक मैंने ये कितना बनाया हुआ है। अब हम इसको यहाँ से नापेंगे, हम इसको नीचे से नहीं नापेंगे। तो यहाँ से नाप के दिखाती हूँ मैं आपको कि हमने यहाँ से इसे कितने बुना हुआ है। ये है हमारा बॉर्डर और यहाँ से हमने ये बारह इंच बुना हुआ है। बारह से थोड़ा सा ज़्यादा है, साढ़े बारह के आसपास है लगभग। तो आप बारह भी बना सकते हो और साढ़े बारह भी बना सकते हो, आपका दोनों सही होगा। आप बारह भी बनाओगे तो वो भी सही होगा और साढ़े बारह भी बनाओगे तो वो भी सही होगा, ठीक है। तो ये बना रखा हमने बारह साढ़े बारह इंच बॉर्डर के बाद बगल छोड़ने तक। अब बताती हूँ मैं आपको कि बगल के बाद हमको कितना बुनने के बाद गोल गले की कटिंग करनी है, ठीक है। जब हम बगल छोड़ते हैं तो बगल छोड़ने के फर्स्ट लाइन से फर्स्ट सिलाई, जो हमारी बगल छोड़ने वाली फर्स्ट सिलाई होती है, वहाँ पे से हम नाप लेते हैं कि कितना बनाने के बाद हमें गोल गले की कटिंग करनी है, ठीक है। तो हम यहाँ पर से नापेंगे। ये है हमारा इस तरीके से ठीक चार इंच हमने बगल छोड़ने के बाद इसको बुना हुआ है, तब हमने गोल गले की कटिंग की। ये चार इंच हमने बुना बगल छोड़ने के बाद और फिर हमने गोल गले की कटिंग की चार इंच के बाद, ठीक है। और अब देखना हमें कि बगल छोड़ने के बाद हमें इसे कंधे तक कितना बुनना है, तो इसको हम इस तरीके से नापेंगे। ये हमने यहाँ पे लगा दिया। यहाँ पे लगाने के बाद ये है हमारा साढ़े सात, हमारा ये है, ये अभी ऐसे सिकुड़ रखा है, तो ये हमको बिल्कुल भी कम नहीं करना है। और जगह पे हम दो चार फंदे कम ज़्यादा कर सकते हैं, दो चार सिलाई कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन कंधे पे हमने बिल्कुल भी ज़्यादा ही रखना है, लेकिन कम नहीं रखना है, क्योंकि ये हमारा टाइट होने से पूरा स्वेटर हमें दिक्कत करेगा।
तो ये हमें साढ़े सात बनाना है। बगल छोड़ने के बाद ये है साढ़े सात, ठीक है, ये साढ़े सात बना हुआ है। और इसी तरीके से हमारा इधर से भी है, ये भी हमारा साढ़े सात है। और ये हमारा बॉर्डर, हमारा बॉर्डर तो हमारा तीन इंची था ही, बॉर्डर तीन इंची था। फिर यहाँ पर से नापा हमने बॉर्डर बनाने के बाद, तो ये बारह साढ़े बारह इंची था हमारा स्वेटर की लंबाई। तो अब नापते हैं हम बाजू, कि बाजू हमको कितना बनाना है। ये हमारा बाजू है और बाजू का बॉर्डर बनाया हुआ है हमने दो इंच, दो इंच हमने बाजू का बॉर्डर बनाया हुआ है। ये है, ये बाजू का बॉर्डर है, ये हमने दो इंची बना रखा है। दो इंची बनाने के बाद फिर हम यहाँ पे से नापेंगे, अब यहाँ पे से नापेंगे और पूरा यहाँ पे तक कितना है हमारा, साढ़े पंद्रह। तो साढ़े पंद्रह हमें बाजू की लंबाई रखनी है बॉर्डर बनाने के बाद। अगर आपको जानना है कि गोल गले की कटिंग किस तरीके से करना है और गोल गला किस तरीके से बनाना है, गोल गले की सिलाई किस तरीके से करनी है और ये डिज़ाइन किस तरीके से बनाना है, तो इस सब की वीडियो मैंने अपने इसी चैनल पर डाला हुआ है, आप जाके देख सकते हैं और ये सब सीख सकते हैं अगर आपको सीखना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।